ओम शांति। आज आपको एक सौ तेईसवें दिन का ईश्वरीय वरदान और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमारे अंदर की जो चंचलताएँ हैं कभी कभी हम सही रास्ते पे चलने के लिए आगे बढ़ते हैं, उसके बाद में मूड ऑफ हो जाता है या मूड चेंज हो जाता है और हम चलते चलते फिर अपना परिवर्तन कर लेते हैं, दिशा बदल देते हैं। और इसी चीज़ के बारे में आज परमात्मा हमें बताते हैं कि जब तुम्हारे मन के अंदर जो ऊंचा जो हमारा कर्तव्य है, कार्य है, जिसके लिए परमात्मा ने हमें चुना हुआ है, जब वो हम भूल जाते हैं या इस दुनिया में हम किस कार्य के लिए आए हैं, तो हर एक मनुष्य आत्मा का सबसे ऊंचा एक लक्ष्य होता है। ये दुनियावी लक्ष्य की बात नहीं हो रही है, ये हो रही है परमात्मा के दिए हुए लक्ष्य की बात। तो परमात्मा उस लक्ष्य को हमें याद दिलाते हैं और कहते हैं कि उस चंचलता को भी कंट्रोल करो। तो देखें आज बाबा कहते क्या है इस वरदान में। बाबा कहते हैं अपनी चंचल वृत्ति, वृत्ति मतलब एटीट्यूड। एटीट्यूड तो तब बनता है जब हम किसी चीज़ को बार बार सोचते हैं, उसी को हम निर्णय लेकर के कर्म में परिवर्तन करते हैं, तो आस्ते आस्ते जब वो कर्म की आदत पड़ जाती है तो उससे हमारे एक एटीट्यूड बन जाता है। आदत ही एटीट्यूड में परिवर्तन होता है, जिससे कि हमारा कैरेक्टर बनता है या हमारा स्वभाव या हमारी नेचर कहें आप, वो बन जाता है। तो शुरुआत तो होती है सोच से, किसी चीज़ को आप बार बार सोचें तो आप वो बन जाते हैं और बार बार कर्म करें तो एक छाप पड़ जाती है। तो परमात्मा कहते हैं अपनी चंचल वृत्ति को परिवर्तन कर सतो प्रधान वायुमंडल बनाने वाले के जवाबदार श्रेष्ठ आत्मा भवा। तो जवाबदार, जवाब किसको देना पड़ेगा? परमपिता परमात्मा को जवाबदार। क्योंकि जब कर्म की बात होती है तो परमात्मा ने कहा है कि अंत समय में, जब अंतिम समय आता है, कुछ लोग कहते हैं किसी धर्म में कयामत का समय, कुछ कहते हैं आपका महाकाल का समय, कुछ आत्माएं कहती हैं इसको जजमेंट डे। तो जब वो समय आता है तो उस समय हमें जवाब देना पड़ेगा परमात्मा को कि हमने क्यों उनकी बात नहीं मानी, और हमने उनकी जब बात नहीं मानी तो हमें सजाएं खा करके अपना अगला जन्म का जो भविष्य है उसको गंवाना पड़ जाता है। तो परमात्मा कहते हैं या तो बना लो या तो फिर गंवा लो। तो देखें इसका विस्तार क्या है, बाबा क्या कहना चाहते हैं। बाबा कहते हैं जो बच्चे अपनी चंचल वृत्तियों को परिवर्तन कर लेते हैं, तो चंचल वृत्तियां क्या आती हैं वो भी हम देखेंगे, वही सतो प्रधान वायुमंडल बना सकते हैं, क्योंकि वृत्ति से वायुमंडल बनता है। अगर आप अपने घर बार में रहते हैं, ऑफिस में रहते हैं, कामकाज के समय पे आप कहीं भी जाते हैं, तो वहाँ पर या तो चंचलता, कभी आपका मूड किया तो आपने काम किया, कभी मूड नहीं किया तो नहीं किया, कभी आप गुस्सा हो गए, कभी किसी व्यक्ति के साथ में ज़्यादा लगाव हो गया तो आपने अपना समय वेस्ट कर दिया। कभी देखा जाए तो बच्चों के मामले में भी अगर आपकी चंचलता की वृत्ति है, टीवी ज़्यादा देखना, मोबाइल फ़ोन के साथ में ज़्यादा रहना, तो पढ़ाई नहीं हो पाती। कभी कभी मूड करना, कभी कभी मूड नहीं करना, तो चंचलता की जो वृत्ति आती है उसको रोके कैसे? कभी किसी इंसान के साथ में ज़्यादा लगाव होता है तो हम बहुत सारी चीज़ें अपने काम, अपने कर्तव्य, अपने भविष्य को भी पोस्टपोन कर देते हैं या उस पर हम ढीले पड़ जाते हैं। हम उस व्यक्ति के साथ ही ज़्यादा अपना संबंध निभाते हैं और अपने आप को भूल जाते हैं। वो भी चंचलता में ही आता है। तो परमात्मा कहते हैं ऐसी चंचलता, कभी आपने MEDITATION किया, दो तीन दिन आपने MEDITATION किया, दो तीन दिन आपने ये वीडियोस भी सुने, उसके बाद में आपको मूड नहीं किया, आपने चेंज कर लिया अपने आप को। क्योंकि अच्छाइयों को आज की दुनिया में अपने अंदर ग्रहण करना मुश्किल है, लेकिन बुराइयों को ग्रहण करना सबसे आसान और तीव्र गति से होता है, इसलिए इसको कलयुग कहा जाता है। तो इस कलयुग में अपनी वृत्ति, अपने एटीट्यूड को संभाल के रखना और सही दिशा में लगे रहना, तो ये है एक अपहिल क्लाइंब, जिसको कहते हैं पहाड़ चढ़ना। परमात्मा कहते हैं ये मासी का घर नहीं है। ऐसे नहीं कि आप गए किसी अपनी मासी के घर पे गए, आराम से बैठे, खाए पिए चले आए। परमात्मा कहते हैं मासी का घर नहीं, मतलब ये आसान कार्य नहीं है। तो आध्यात्मिक का मार्ग भी इतना आसान नहीं है, लेकिन समय लगता है इसमें परिवर्तन करके अपने आप को चलते रहना, थोड़े थोड़े परिवर्तन करना, संस्कार परिवर्तन करना और आगे बढ़ते चलना। उसी को कहते हैं वृत्तियां चेंज करना, जो हमारी बहुत बुरी आदतें या बुरी वृत्तियां, एटीट्यूड बन चुका है हमारा। तो फिर बाबा कहते हैं वृत्ति चंचल तब होती है जब वृत्ति में इतने बड़े कार्य की स्मृति नहीं रहती। परमात्मा तो सारी दुनिया को कलयुग से सतयुग स्वर्ग बनाने आए हैं। ये कर्तव्य परमपिता परमात्मा का है। हम मनुष्य आत्माएं जिनकी बुद्धि में ताला लगा हुआ है, हम सोचते हैं भगवान हमें बच्चा देता है, भगवान हमें पति या पत्नी देता है, भगवान हमें घर बार देता है, परमात्मा ही हमें धन दौलत देता है। लेकिन भगवान कहते हैं वो मेरा कार्य नहीं है। मेरा मुख्य कार्य है कि इस कलयुग को, इस दुख की दुनिया को सुख की दुनिया में परिवर्तन करना। और जब वो परमपिता परमात्मा हम बच्चों को भी चुनते हैं जो बिल्कुल मैले हो चुके हैं, और हमें पहले सिखाते हैं परिवर्तन करना कैसे होता है और कैसे पवित्र बनना होता है, अपने कर्तव्यों को, अपने कार्यों को कैसे परिवर्तन करें ताकि और लोग भी देख करके हमें कॉपी कर पाए। उसको कहते हैं वायुमंडल परिवर्तन करना, घर का वायुमंडल, एटमॉस्फेयर चेंज करना। हम चेंज होंगे तो एटमॉस्फेयर चेंज होगा। तो परमात्मा कहते हैं जब इतना बड़ा कार्य के लिए मैं आता हूँ और तुम उस कार्य को भूल जाते हो तो तुम्हारा जो एटीट्यूड हो जाता है <clears throat> वो कैसा होता है, या तो सुस्ती का या अलबेलेपन का। अलबेलापन मतलब कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, आज कुछ दिन MEDITATION करी, टाइम पर उठे सुबह, कभी नहीं उठ पाए, कभी मन किया कुछ बाहर की चीज़ें खा ली, परमात्मा ने कहा है सात्विक भोजन खाना है तो हमने वो छोड़ दिया। कभी मन किया किसी के बारे में चटपटी बातें सुन ली, किसी के बारे में अच्छा बुरा सुन लिया और उसी चीज़ को फैला दिया। तो परमात्मा कहते हैं, ये जो तुम्हारी वृत्तियाँ बन चुकी हैं, ये क्यों वायुमंडल को बेकार और बिगाड़ती हैं? क्योंकि तुम जो मेन कार्य है, जो मेन लक्ष्य है परमात्मा का, जो सबसे ऊँचा कार्य है, उसको भूल जाते हो। कोई व्यक्ति भी अपने जीवन में अगर बहुत ऊँचे कार्य को भूल जाए, अगर वो भूल जाए कि वो क्यों यूनिवर्सिटी में आया है, अगर वो भूल जाए कि वो क्यों कॉलेज में गया है, अगर भूल जाए कि उसने ये नौकरी क्यों ली है, अगर वो भूल जाए कि वो बिज़नेस में क्यों आया है, तो फिर वो लक्ष्य से भटक जाता है। किसी दिन मूड करता है तो गए, टाइम पे गए बिज़नेस में, कभी नहीं गए, तो डिसिप्लिन की कमी आती है, क्योंकि एटीट्यूड चेंज हो जाता है। परमात्मा कहते हैं इससे नुकसान किसको होता है, तो उसके लिए लक्ष्य को याद रखें और स्मृति रखें कि सबसे बड़ा लक्ष्य क्या है मनुष्य का। तो परमात्मा कहते हैं अगर कोई अति चंचल बच्चा बिजी होते भी चंचलता नहीं छोड़ता है, पढ़ाई कर रहा है, बिजी है, लेकिन बीच बीच में क्या करता है, चंचल हो जाता है, पढ़ा थोड़ा सा पाँच मिनट पढ़ा, फिर चले गए इधर उधर घूमने चले गए। तो परमात्मा कहते हैं तो उसे बाँध देते हैं, वही करते हैं ना, उसको बाँध देते हैं, कमरे में बंद कर देते हैं, तुम इस कमरे से बाहर नहीं निकलोगे जब तक तुम पढ़ाई नहीं खत्म करते हो या चैप्टर नहीं खत्म करते हो। तो उसी तरीके से ऐसे ही यदि ज्ञान योग में बिजी होते भी, ज्ञान में, योग में, MEDITATION में अगर हम बिजी होते भी वृत्ति चंचल हो, अगर हमारा एटीट्यूड चंचल हो, तो परमात्मा कहते हैं तो एक बाप के साथ सर्व संबंधों के बंधन में वृत्ति को बाँध दो, तो चंचलता सहज समाप्त हो जाएगी। परमात्मा कहते हैं कि अगर हम इस ज्ञान मार्ग में चलते हुए हम साथी संबंधी बना लेते हैं, इस ज्ञान मार्ग में भी एक ये यूनिवर्सिटी है आपकी ब्रह्मा कुमारी, इसमें भी आप दोस्त बना सकते हैं, सखा आपके संबंधी बना सकते हैं, लेकिन परमात्मा कहते हैं कि उसमें जब तुम फंस जाते हो, जब तुम्हें दुख आ जाता है, तुम अपने लक्ष्य को भूल जाते हो, उन साथी संबंधियों के साथ ही लग जाते हो, तो परमात्मा कहते हैं उस समय भूल मत जाना कि तुम्हारे सारे संबंध मेरे साथ हैं, मैं ही तुम्हारा बंधु हूँ, मैं ही तुम्हारा मात पिता हूँ, तुम्हारा साथी हूँ, तुम्हारा साजन हूँ, सब कुछ मैं ही हूँ। तो उस समय जब तुम मुझको बना लेते हो और, और आत्माओं से और साधनों से संबंधों को तोड़ते जाते हो, तोड़ना मतलब ये नहीं कि उनके साथ बुरा व्यवहार करना उन आत्माओं के साथ, लेकिन तोड़ना मतलब आस्ते आस्ते डिटैच होना, न्यारा होना, क्योंकि लक्ष्य को भूलना मतलब परमात्मा से दूर होना। तो अगर हम परमात्मा के साथ रहें और उनके साथ सारे संबंध निभाएँ, तो कोई हमें भी, कोई भी व्यक्ति हो, चाहे परिवार का हो, चाहे कोई भी व्यक्ति हो, हमें अपने लक्ष्य से हटा नहीं सकता, हमें नेगेटिविटी हमें फैला नहीं सकता, क्योंकि हमारा संबंध परमात्मा से है और हमारा लक्ष्य बहुत ऊँचा है। तो कभी-कभी अगर आपके साथी संबंधी आपको नेगेटिव बोलते हैं तो आप सोचिएगा आपका लक्ष्य कौन सा है, क्या आप अपने लक्ष्य को देख रहे हैं कि आप अपने संबंध को देख रहे हैं। तो लोक लाज में आके कई लोग अपने मार्ग को परिवर्तन कर देते हैं और अपने सच्चे मार्ग से दूर हो जाते हैं। तो आज का ये वरदान गहराई से सोचिएगा इसके बारे में, और आज का आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें, घर में रहें। ओम शांति।